विद्यार्थियों, अभी तक हमने पूर्व में देखा कि 1848 की क्रांति के क्या कारण थे, क्या परिस्थितियाँ थी और इस क्रांति की घटनाएँ क्या-क्या थी। अब हम ये देखेंगे कि क्रांति के परिणाम क्या रहे। लुई फिलिप का गद्दी छोड़ना, जब विद्रोही तेजी से उग्रता की ओर बढ़ने लगा तो लुई फिलिप ने अपने संबंधी पेरिस के काउंट के पक्ष में गद्दी छोड़ दी और इंग्लैंड चला गया। इस प्रकार फ्रांस की गद्दी को एक नए वंश की स्थापना हुई, वह भी 18 वर्ष के उपरांत समाप्त हो गई। द्वितीय गणतंत्र की स्थापना, लुई फिलिप्स ने तो फ्रांस की गद्दी अपनी नीति को छोड़कर फ्रांस के राजतंत्र को बनाए रखने का प्रयास किया, परंतु फ्रांस की जनता राजतंत्र से इतनी ऊब गई कि वह किसी भी कीमत पर फ्रांस में पुनः राजतंत्र देखने को राजी नहीं थी। अतः जनता ने 24 फरवरी को ही लामार्तीन व बाला के नेतृत्व में अस्थायी सरकार की घोषणा कर दी। इस अस्थायी सरकार ने अपनी स्थापना के तुरंत बाद गणतंत्र की घोषणा कर दी। अतः इस क्रांति ने राजतंत्र के स्थान पर फ्रांस में प्रजातंत्र की स्थापना की, जिसके लिए वे वर्षों से संघर्ष कर रहे थे। सुधार का मार्ग खुल गया। इतिहासकार टेम्पलने का कहना है कि इस क्रांति के उपरांत ही फ्रांस में वयस्क मताधिकार को स्वीकार किया गया। नेशनल गार्ड, जो अभी तक उच्च मध्यम श्रेणी के नवयुवकों के लिए था, खुल गया। अब किसी भी वर्ग का नवयुवक अपनी योग्यता के आधार पर सैनिक के रूप में भर्ती हो सकता था। समाजवाद प्रबल हो गया। संसद में मजदूर वर्ग का बहुमत हो गया। इस प्रकार हम देखते हैं कि फ्रांस की क्रांति 1848 की क्रांति के फ्रांस में व्यापक प्रभाव पड़े। अब हम ये देखते हैं कि इस क्रांति का स्वरूप क्या था। इस क्रांति को हम योजनाबद्ध क्रांति नहीं कह सकते। अल्फ्रेड कब्बन ने इसे आकस्मिक घटना बताया है। क्रांति का आधा आरंभ सुधारों को लेकर हुआ, बाद में इसका स्वरूप गणतंत्रीय हो गया। गणतंत्र के समर्थकों ने लुई फिलिप के राजतंत्र को समाप्त कर गणतंत्र की स्थापना कर दी, परंतु इसी समय समाजवादियों ने का प्रभाव बढ़ गया और सरकार ने समाजवादियों को भी स्थान देना पड़ा, परंतु गणतंत्रवादियों ने शीघ्र ही किसान वर्ग की सहायता से समाजवादियों पर विजय प्राप्त कर ली। लेकिन 1852 में नेपोलियन के समर्थकों की सहायता से जब नेपोलियन तृतीय गणतंत्र का प्रथम राष्ट्रपति चुन लिया गया तो शीघ्र ही गणतंत्र को पुनः राजतंत्र का स्वरूप प्रदान कर दिया गया।
इस प्रकार हम ये देखते हैं कि यह क्रांति अपने व्यापक प्रभावों को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण रही थी। इस क्रांति का यूरोप पर भी बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा। 1848 की क्रांति का क्षेत्र जन जब सारे यूरोप में फैल गया तो उसने उन देशों को भी प्रभावित किया जो यूरोपीय देशों की विचारधारा में भी परिवर्तन आना स्वाभाविक था। कुछ उल्लेखनीय परिवर्तन इस प्रकार थे। पहला है सैनिकवाद की की प्रवृत्ति का आविर्भाव। क्रांतिकारियों ने पहले उदार और बाद में जनतंत्रीय साधनों का सहारा लेकर अपने अपने देश को स्वतंत्र करने के प्रयास किए, परंतु जब वे इस प्रयास में सफल नहीं हुए तो उन्होंने सैनिक मनोवृत्ति धारण की। इटली और जर्मनी का एकीकरण सैन्यवादी साधनों से ही संभव हो सका। <coughs> संवैधानिक विकास, शासन का विकास हुआ। इस क्रांति के फलस्वरूप कहीं तो वैध राजसत्ता स्थापित हुई तो कहीं प्रजातंत्रीय सरकार की स्थापना हुई। इस प्रकार के परिवर्तनों से यूरोप में संवैधानिक विकास होने लगा। राष्ट्रीयता का विकास इस क्रांति के फलस्वरूप 1848 में ही यूरोप में सत्रह और क्रांतियाँ हुई। यह इस बात का प्रमाण है कि यूरोपीय देशों में राष्ट्रीय जागरण ज़ोर पकड़ चुका था। यूरोप वासियों के दिलों में राष्ट्रीय भावना हिलोरें लेने लगी। उसकी इस मनोवृत्ति के कारण ही यूरोप में 19वीं सदी में यूरोप में 19वीं सदी राष्ट्रीयता की सदी कहलाने जाने लगी। जनमत का अधिक व्यापक हो, जनमत का अधिकार व्यापक हो गया। 1848 की क्रांति से पूर्व जिन देशों में भी मताधिकार मिला वह सीमित था। पूंजी की योग्य को ही योग्यता मानकर अधिकार दिया जाता था, परंतु क्रांति के फलस्वरूप मताधिकार का क्षेत्र विस्तृत हुआ और समाजवाद के प्रबल होने से यह अधिकार श्रमिक वर्ग को ही दिया गया। उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर हम कह सकते हैं कि 1848 की क्रांति राजनीतिक प्रजातंत्र के इतिहास में एक महत्वपूर्ण घटना है, क्योंकि उसने मताधिकार का विस्तार करके सत्ता धनी मध्यम वर्ग के हाथ से लेकर समस्त समाज को सौंप दी। विद्यार्थियों, इसके साथ ही आर्थिक जनतंत्र के इतिहास में भी इसका विशिष्ट महत्व है, क्योंकि इसके फलस्वरूप एक महत्वपूर्ण समाजवादी प्रयोग हुआ, चाहे वह क्षणिक ही क्यों नहीं रहा। इस प्रकार हम देखते हैं कि कि दोनों क्रांतियाँ फ्रांस के इतिहास में महत्वपूर्ण थी। सच पूछा जाए तो जिस प्रकार 1789 की क्रांति के सिद्धांतों की रक्षा हेतु 1830 की क्रांति हुई, उसी प्रकार 1830 के कार्यों को आगे बढ़ाने तथा उसे पूर्णता की अवस्था में पहुँचाने के लिए 1848 की क्रांति हुई। यह राष्ट्रवाद की क्रांति थी।